हेलो बच्चों, कैसे हो? मजे में? अब तुम लोग का दुर्गा पूजा खत्म हुआ, बहुत मजे किए होंगे, बहुत मेला घूमा, बचपन की याद ताजा हो गई होगी। आज फिर से स्टार्ट करते हैं हम लोग अपनी पढ़ाई लिखाई, थोड़ा बहुत धीरे धीरे शुरू करेंगे। तो आज हम लोग का, इससे पहले मैं याद दिला दूं, वैसे तो तुम लोगों को कुछ याद होगा नहीं, मेले के झूले के साथ सब हवा में उड़ गया होगा। तो इससे पहले Question Bank में यानी 10 से बजे रात वाले बैच के लिए हम लोग Question Bank चैप्टर 1 यानी कि ट्वेल्थ क्लास का Solid State ठोस अवस्था का सारा क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिए थे, ठीक है। अब आज टाइम आ गया है हम लोगों को आगे बढ़ने का, तो आज हम लोग ऑब्जेक्टिव से शुरू करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग येलो बुक का ऑब्जेक्टिव करेंगे, फिर एक बुक और है व्हाइट बुक का, मतलब दोनों क्वेश्चन दोनों बुक को मिला के अप्रॉक्स सिक्सटी सिक्सटी फाइव क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे एक चैप्टर में। तो इस हिसाब से हम लोगों के पास एक बहुत अच्छा, लगभग हम लोग एक हजार क्वेश्चन का पैकेज बना के चल रहे हैं सोलह चैप्टर पंद्रह चैप्टर तक में, जिसको हम लोग टोटल कंप्लीट कर लेंगे। तो आज आ, बहुत दिनों के बाद सबको पढ़ने का मन हो रहा होगा, ठीक है, इसलिए ऑब्जेक्टिव से शुरू कर रहे हैं कि थोड़ा सा मन धीरे धीरे लग जाए। फिर इसके बाद हम लोग आज ये मतलब कि अपने ऑफलाइन क्लास का येलो बुक का सॉल्व है, वैसे आंसर इसमें दिया हुआ है, बस आपको है कि एक रिवाइज कराना है और उसको आपको याद करवा देना है, ठीक। आप इसको जितना जल्दी जल्दी करेंगे, अच्छा, बहुत छोटा वीडियो होगा बहुत, लेकिन इफेक्टिव है, बहुत शानदार है, तो मिस ना करें। आज थोड़ा सा एनर्जी लेवल सबका डाउन है, मेरा खुद ही है, क्योंकि इतने दिनों के बाद हम लोग मिल रहे हैं और पढ़, पढ़ाई कोई मजबूरी या शौक से शौक से तो कोई कर नहीं रहा, ठीक है, सबके पास एक मजबूरी है, तो ठीक है, इसको शौक बनाएंगे धीरे धीरे। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो हम लोग का, इससे पहले जो सब्जेक्टिव अगर आप लोगों ने पूरा रिवीजन कर लिया होगा, तो जिस तरह से हम लोगों ने सब्जेक्टिव को सॉल्व किया, एक शॉर्ट पैटर्न में हम लोग इसको भी सॉल्व करेंगे। और और जिसको पूरा चैप्टर को पढ़ना है वो SES online पे हम लोगों का जो क्लास चल रहा है उस पर फुल चैप्टर एनालिसिस कर रहे हैं, बहुत शानदार पीडीएफ नोट्स के साथ, इसमें आपको कहीं दिक्कत नहीं आएगा। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है बेरवादार ठोस का उदाहरण है। बेरवादार ठोस किसे कहते हैं? रवादार ठोस होता है यानी कि क्रिस्टल के बारे में कहा जा रहा है, और बेरवादार ठोस यानी कि अक्रिस्टलीय ठोस, यानी कि क्रिस्टलीय ठोस अक्रिस्टलीय ठोस के बहुत सारे नाम होते हैं। जैसे क्रिस्टलीय ठोस का नाम है रवादार ठोस, वास्तविक ठोस, सही ठोस, ये सब आपके क्रिस्टलीय ठोस का नाम है, अलग नाम है। उसी तरह से अक्रिस्टलीय ठोस का नाम होता है, जैसे आपके बेरवादार ठोस हो गया, उसके बाद अतिशीतल द्रव्य भी कहा जाता है उसको, जिसमें उदाहरण कांच है आपका, उसका छद्म ठोस भी उसको कहते हैं, गलत ठोस, अवास्तविक ठोस, ये सब नाम है तुम्हारा अक्रिस्टलीय ठोस का, यानी कि नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड का, ठीक है। तो इसका जो सबसे <clears throat> पहला जैसे है आप लोगों का हीरा। हीरा क्या होता है सबको पता है, हीरा क्रिस्टलीय ठोस है, ग्रेफाइट भी क्रिस्टलीय ठोस है, नमक भी क्रिस्टलीय ठोस है। इस प्रकार से आपका <clears throat> जो रबर होगा वो क्या होगा, बेरवादार ठोस यानी कि अक्रिस्टलीय ठोस का उदाहरण है, ठीक है। हीरा आपका सहसंयोजी ठोस होता है, ये मैं बता दूं, कहीं ऑब्जेक्टिव आएगा तो आप टिक मारिएगा, ठीक है। और जो ग्रेफाइट है वो आपका जालक ठोस यानी कि नेटवर्क ठोस के कैटेगरी में आता है। हीरा भी नेटवर्क ठोस की कैटेगरी का है। नमक आपके आयनिक ठोस का उदाहरण है NaCl, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन अक्रिस्टलीय ठोस का उदाहरण है, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं NaCl, नमक। नमक मेरा क्या है, एक क्रिस्टलीय ठोस है। ZnS क्या है, एक क्रिस्टलीय ठोस है। कांच क्या है, अतिशीतल द्रव का उदाहरण है। और ये सिलिकॉन कार्बाइड, ये भी आपका एक क्या है, जो है क्रिस्टलीय ठोस का उदाहरण। तो मेरा सही आंसर क्या होगा, सी, और इसका सही आंसर क्या होगा, डी। रवा में जब इलेक्ट्रॉन ऋणायन द्वारा खाली स्थान में पकड़ लिया जाता है तब वह कौन सा दोष कहलाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, इलेक्ट्रॉन ऋणायन द्वारा खाली स्थान, यानी कि यानी कि यहाँ जो कौन सा दोष है, इस दोष, एक दोष के अंदर का एक एक बहुत सूक्ष्म क्वेश्चन है, डीप क्वेश्चन पूछ लिया गया है कि इलेक्ट्रॉन अगर किसी खाली जगह को, मान लिया यहाँ ऋणायन था, ये जगह खाली हो गया, अब इस जगह को खाली होने के बाद इलेक्ट्रॉन ने पकड़ लिया, तो वैसा स्थान जो कि दोष द्वारा उत्पन्न होता है, रिक्त होता है, और उस दोषीय जगह पर यानी कि उस जालक बिंदु पे अगर कोई इलेक्ट्रॉन आके फंस जाता है, उस जगह को कहते हैं हम लोग एफ केंद्र या एफ सेंटर। इसी एफ केंद्र के कारण क्या होता है, उस ठोस में विद्युतीय प्रवाह होता है, विद्युत धारा का प्रवाह होता है। दूसरा उसमें रंग का जो उत्पत्ति होता है, चुंबकीय गुण आता है, ठीक है। तो इन सब कारण, इन सब चीजों का कारण है एफ सेंटर, ठीक। उसके बाद आपका आता है कि एच सी पी, यहाँ थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक है, ठीक है, तो इस प्रिंटिंग मिस्टेक को हटा के यहाँ एच पी सी लिखा हुआ है, इसका होगा एच सी पी, यानी कि हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग, जो कि आपका इक्विवेलेंट होता है एफ सी सी का, या कह सकते हैं सी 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 पी का। क्वेश्चन पूछ रहा है परमाणुओं की संख्या क्या है, तो बहुत सारा स्टूडेंट जैसे ही एच सी पी देखेगा परमाणुओं की संख्या में टिक मार देगा बारह, लेकिन बाबू ये समन्वय संख्या होती है, सहसंयोजन संख्या होती है, कोऑर्डिनेशन नंबर सी एन होता है बारह, लेकिन अगर हम उसके प्रति इकाई सेल में बात करें तो उसका आंसर होता है छह। तो इसलिए हड़बड़ा कर नहीं, पहले क्वेश्चन को एक बार आप ध्यान से देख लें फिर आगे बढ़े, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रवा कितने प्रकार के होते हैं। रवा यानी कि क्रिस्टलीय ठोस के बारे में पूछा जा रहा है कितने प्रकार के हो रहे हैं, तो बहुत सारे बच्चे दो आंसर दे देंगे, लेकिन दो आंसर नहीं होगा, क्योंकि दो आंसर जो है वो आपका ठोस के प्रकार का आंसर है, दो प्रकार के। लेकिन यहाँ पूछ रहा है रवा के कितने प्रकार होते हैं, क्रिस्टलीय ठोस के कितने प्रकार हैं, तो होंगे चार। कौन कौन से हैं, आणविक ठोस, आयनिक ठोस, सहसंयोजी ठोस और परमाणविक ठोस, ठीक है, या जिसको हम लोग धात्विक ठोस का भी उदाहरण कहते हैं। तो इस प्रकार से चार प्रकार के मुख्य होते हैं। H2O बर्फ किस प्रकार का अपबंध पाया जाता है, तो जल्दी बताइए। हाइड्रोजन बॉन्ड पाया जाता है। अगर इसी में क्वेश्चन पूछ दे कि H2O जो है वो किस प्रकार का ठोस है, तो H2O आपका एक आणविक ठोस है। किस प्रकार का ठोस है? एक प्रकार का आणविक ठोस है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। HCP संरचना में पैकिंग प्रभाव कितना होता है, तो सबको पता है कि HCP में यानी CCP बोलिए या इसको FCC कैटेगरी में रखा गया है, इन तीनों में सबसे ज्यादा FCC का होता है कितना, 0.74%, यानी कि इसको मोल अंश के रूप में लिया जा रहा है, तो इसलिए हम लोग इसको लेंगे 0.74। थोड़ा घुमा के पूछा गया, आप लोगों ने याद किया होगा 74%, ठीक है। इसको 100 से भाग दे दिया गया है, कुछ नहीं किया है। अब पूछ रहा है कि इस ध्रुव में द्विध्रुव आघूर्ण जीरो होगा, तो ये ये डायपोल मोमेंट का क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में हम लोग डायरेक्ट इसका टिक लगा देंगे बी। बी एफ थ्री का जो डायपोल मोमेंट होता है वो बाकी की तुलना में कम और सबसे कम होता है, इसका शून्य, ठीक है। इसको अगर हम एनालिसिस करते हैं तो इसका स्ट्रक्चर के हिसाब से बनता है। ये आपका हो गया बी एफ थ्री, ठीक है। इसमें भी फ्लोरीन की तरफ इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज्यादा है, ठीक है। क्या होता है, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी फ्लोरीन की ज्यादा है, बहुत ज्यादा है, क्योंकि फोन यानी फोन की कैटेगरी में एफ ओ एन यानी कि इलेक्ट्रोनिगेटिविटी यानी कि विद्युत ऋणात्मकता का ये ऑर्डर होता है कि फ्लोरीन का सबसे ज्यादा, फिर ऑक्सीजन का उससे कम, फिर नाइट्रोजन का उससे कम। इससे दो तीन क्वेश्चन बनते हैं कि हाइड्रोजन बॉन्ड कौन बनाता है, तो जिसमें फोन होता है, ठीक है। यानी कि जिसमें जिस कंपाउंड में एफ ओ एन यानी कि फ्लोरीन ऑक्सीजन नाइट्रोजन अगर है उसके अंदर, वही हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकता है, और जो हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकता है वो जनरली आपका वाटर में सॉल्युबल होता है और उसका मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट भी हाई होगा, यानी कि क्वथनांक और गलनांक भी काफी ज्यादा होता है। अवाष्पशील ठोस की कैटेगरी में आता है, मतलब एक चीज से हमने तीन चार आंसर निकाल लिया। तो यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फ्लोरीन की ज्यादा है, तो इसका जो रिजल्टेंट होता है वो रिजल्टेंट इस तरफ और फ्लोरीन का ऊपर की तरफ रहेगा, जिस कारण से दोनों वेक्टर क्वांटिटी है। डायपोल मोमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है क्योंकि इसमें डायरेक्शन होता है। इस तरह से दोनों का वैल्यू एक दूसरे को कैंसिल करता है और आपका वैल्यू आ जाता है। डायपोल मोमेंट को हम लोग म्यू से जीरो डिनोट करते हैं, इसका वैल्यू आ जाता है शून्य, ठीक है। जबकि एन एफ थ्री, अगर हम एन एफ थ्री का देखें तो ये रहा मेरा एन एफ थ्री। नाइट्रोजन के पास एक लोन पेयर होता है, लोन पेयर इसको ऊपर की तरफ खींचता है, ठीक है। जो इसका अट्रैक्शन अगर हम लोग रिजल्टेंट फोर्स निकालेंगे बाकी का नीचे की तरफ होगा, इस वजह से जो एन एफ थ्री का जो वैल्यू है वो जीरो नहीं हो पाता। इसलिए यहाँ पे जो सबसे किसका द्विध्रुव आघूर्ण शून्य होगा तो बी एफ थ्री का शून्य होता है, क्योंकि बाकी में डायपोल मोमेंट होता है, कुछ ना कुछ जरूर होता है। इसलिए यहाँ पे आपसे ये नहीं पूछ रहा कि जिस किसमें कम या ज्यादा है, पूछ रहा शून्य किसमें होगा तो शून्य बी एफ थ्री में होता है, ठीक है। जिसको स्क्रीनशॉट लेना है ले सकते हैं।
चलो आगे बढ़ते हैं। आगे हम लोगों का फिर से बहुत मजेदार क्वेश्चन, बार बार देखो संकुलन क्षमता से क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव हमेशा पूछ रहा है, ठीक है। 2018 का पूछा हुआ है फिर से। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, बीसीसी इकाई में युक्त खाली स्थान का प्रतिशत क्या होता है, ठीक है। तो सबको पता है कि इसकी संकुलन क्षमता कितनी होती है बीसीसी की, 68%, ठीक है। 68% इसकी संकुलन क्षमता है, यानी कि पैकिंग इफिशियंसी है इसकी कितनी है, पीई कितनी है, पैकिंग इफिशियंसी 68%। तो 100 में इसको माइनस कर दीजिए, कितना आ जाएगा, 32% इसमें रिक्त स्थान से बच जाता है, ठीक। अगला क्वेश्चन है कि एक धातु को का खोरण हेक्सागोनल क्लोज पैक संरचना में होता है, तो धातु की जो कोऑर्डिनेशन संख्या है वो क्या होगी। तो सबसे पहले बाकी चीजों को हटा के हम लोग मेन पॉइंट को फोकस करते हैं। कैसा है मेरा स्ट्रक्चर, एचसीपी का है। एचसीपी की संकुलन क्षमता क्या होगी जल्दी बता दीजिए, 12 होती है, सबको पता है, ठीक है। 8 किसकी होती है, बीसीसी की, ठीक। निम्नलिखित में से कौन से जोड़े का क्रमशः चतुष्फल, अच्छा आगे देखने में दिक्कत हो रहा होगा, ठीक। अगला निम्नलिखित में से कौन से जोड़े में चतुष्फलकीय वॉइड, देखो वॉइड दो प्रकार के होते हैं, एक वॉइड होता है आपका चतुष्फलकीय और एक वॉइड होता है अष्टफलकीय। वॉइड की हिंदी होती है रिक्त स्थान, वॉइड, ठीक है। मतलब बिहार बोर्ड इतना अच्छा हिंदी लिखता है, इतना अच्छा अंग्रेजी कि वो अंग्रेजी को भी हिंदी में लिखता है, ठीक है। वॉइड तो वॉइड, ठीक है, तो वॉइड यहाँ ये इंग्लिश शब्द है और इसका मतलब होता है रिक्त स्थान, ठीक है। तो थ्री डी स्ट्रक्चर यानी Solid State में दो प्रकार का रिक्त स्थान पाया जाता है, एक होता है टेट्राहेड्रल, ठीक है, चतुष्फलकीय, और दूसरा होता है ऑक्टाहेड्रल, ठीक है। इसका डिटेल अगर जानना हो तो शाम छह बजे से क्लास चलती है SES online में, तो वहां पे मैं ये सब पूरा थ्योरी पढ़ा रहा हूँ और वहां पे चैप्टर पूरा पढ़ाऊंगा, वहां Question Bank नहीं होगा, तो आप उसको वहां पे आके पूरा का पूरा पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो टेट्राहेड्रल और ऑक्टाहेड्रल, तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से जोड़े में क्रमशः आपका चतुष्फलकीय वॉइड, ये चतुष्फलकीय होगा, ठीक है, चतुष्फलकीय वॉइड और अष्टफलकीय वॉइड होता है। तो आंसर हो जाता है इसका जो चतुष्फलकीय वॉइड है वो एससीपी और अष्टफलकीय वॉइड का जो स्ट्रक्चर होता है वो आपका सीसीपी जैसा होता है, ठीक है। तो अगला है हम लोगों का बारह नंबर क्वेश्चन करा है कि मूल क्रिस्टल सिस्टम यानी कि सेवन क्रिस्टल सिस्टम होते हैं और ब्रेवियस Lattice की संख्या फोर्टीन होती है। दो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो इसमें टोटल कितने हो जाएंगे आंसर में, B number, C number answer हो जाएगा आपका सेवन। निम्नलिखित में से कौन सा ऑक्साइड की तरह विद्युत, देखिए विद्युतीय गुण वाला जब भी क्वेश्चन आता है तो उसमें सीआर, देखिए सीआर जो है क्रोमियम, जो आपका क्रोमियम ऑक्साइड होता है, इसका उपयोग मैग्नेटिक प्लेट बनाने में यूज किया जाता है। मैग्नेटिक रील, जब पहले के जमाने में कैसेट आपने देखा होगा, इसमें रील लगता है, तो रील के ऊपर जो ब्राउन कलर का लेयर दिखता होगा, ठीक है, तो उस लेयर में जो लगा रहता था, जिसकी लेप होती थी, वो होती थी क्रोमियम ऑक्साइड। ये क्रोमियम ऑक्साइड में मैग्नेटिक नेचर होने के कारण से ये क्या करता था, साउंड को एब्जॉर्ब कर लेता था और स्टोर करके रखता था। और वही जब हम लोग उसको जब कैसेट पे लगाते थे तो फ्रिक्शन के कारण क्या होता है, उसमें इलेक्ट्रिसिटी एक अंदर में सिस्टम, उसका अपना ऑसिलेशन सिस्टम होता है, तो उस सिस्टम को वो क्या करता था, एम्पलीफाई करता था और वही साउंड हमको सुनाई देता था, ठीक है। तो जब भी क्वेश्चन आए तो क्रोमियम को खोजिएगा कि मैं ये वाला क्वेश्चन जब भी आए विद्युतीय गुण में तो क्रोमियम कहाँ पर है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा क्रोमियम, मैग्नेटिक रीजन होने के कारण। इसको बहुत बार घुमा के भी पूछता है, बहुत अच्छे अच्छे एग्जाम में पूछा गया है कि जैसे मैग्नेटिक प्लेटिंग के लिए किसको यूज करते थे, साउंड इफेक्ट में किसका यूज होता था, तो सबका आंसर उसमें आपका सी आर ओ टू ही होता है या सी आर ओ थ्री ज्यादा से ज्यादा हो सकता है। सेवन क्रिस्टल सिस्टम आपने पढ़ा होगा, तो उसमें क्या है कि दो चीजें हैं, एक है अल्फा बीटा गामा और एक है ए बी सी। यानी एक होता है इंटरफेशियल एंगल, एक होता है एज। तो एज और इंटरफेशियल एंगल के बीच में रिलेशन क्या है कि आपको अगर जैसा शेप चाहिए, अगर मेरे को अगर चाहिए क्यूबिक शेप, तो इस क्यूबिक शेप में नेचर ने ऐसा किया है कि ये जो एज है ये सभी एज बराबर होती है, क्योंकि क्यूब जो बनता है वो आपका स्क्वायर से बनता है, तो इसमें सभी एज बराबर होता है। और दो एज के बीच का जो एंगल है वो 90 डिग्री होता है, इसलिए क्यूब के किसी भी आ, अगर हम एंगल को देखेंगे तो अल्फा लीजिए या बीटा लीजिए या गामा, सब 90 डिग्री होता है। इसी प्रकार से ए बी सी भी इसमें तीनों बराबर होते हैं। अब होता है क्या कि इसके वैल्यू को चेंज करके शेप स्ट्रक्चर को चेंज किया जाता है थ्री डी में, उसी को हम लोग सेवन क्रिस्टल सिस्टम के अंतर्गत पढ़ते हैं, ठीक। तो यहाँ पे कह रहा है कि A not equal to B not equal to C और alpha beta gamma equal to 90 degree, तो इसका जो आंसर होता है वो है आपका ऑर्थोरोम्बिक स्ट्रक्चर, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है कि अलग अलग आपका जो स्ट्रक्चर है वो डिपेंड करता है कि अल्फा बीटा गामा कितना है और ए बी सी के बीच का रिलेशन क्या है। इसको काफी डिटेल में मैं पढ़ा रहा हूँ शाम के छह बजे वाले बैच में, तो उसका वीडियो देखते रहिएगा, ठीक। यहाँ पे कॉमन सेंस से भी बन जाएगा कि ये शॉर्ट के डिफेक्ट तो है नहीं, अब दोनों संभव है नहीं, इनमें से कोई होगा नहीं, तो एक यही है जो आपका ऑप्शन आ रहा है। ऑप्शन से भी कभी कभार आंसर मिल जाता है। निम्नलिखित में से कौन बेरवादार ठोस है? फिर से बेरवादार ठोस, बेरवादार ठोस का मतलब क्या हुआ कि अक्रिस्टलीय ठोस कौन है? तो ग्रेफाइट आपका क्रिस्टलीय ठोस है, सिलिकॉन कार्बाइड अभी थोड़ा देर पहले देखे थे ये जो आपका क्रोम एलम होता है ये एकदम परफेक्ट क्रिस्टल होता है, जो इसका कलर होता है पिंक कलर का होता है, बहुत खूबसूरत, ठीक है। और यह है क्वार्ट्ज ग्लास, ठीक है, जो अगर सिर्फ अगर क्वार्ट्ज रहता है आंसर में, ठीक है, अगर सिर्फ ये क्वार्ट्ज है तब तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ये क्रिस्टलीय ठोस। लेकिन अब यहाँ प्रिंटिंग मिस्टेक है या फिर ये दोनों को मिला के लिखा गया, लेकिन ग्लास अगर उसके अंदर है, वो ग्लास की कैटेगरी के बारे में बात कर रहा है, तो ग्लास आपका हमेशा क्या चला जाता है अक्रिस्टलीय ठोस की कैटेगरी में, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन अक्रिस्टलीय ठोस पदार्थ है? इसको क्रिस्टलीय से प्यार ही नहीं लगता है। फिर से आंसर होगा कांच। कांच क्या है? एक अतिशीतत द्रव होता है, ठीक है। ग्रेफाइट क्रिस्टलीय ठोस है, नमक क्रिस्टलीय ठोस है, हीरा क्रिस्टलीय ठोस है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है फिर से, देख रहे हो एक ही क्वेश्चन को बहुत तरीके से पूछा है। मेरे, मेरा जो नोट्स है उस नोट्स में इस सबको बहुत अलग कैटेगरी में टॉपिक वाइज लिखा दिया गया है, डायरेक्ट वहां से आप यूज भी कर सकते हो उसको, ठीक। चलो अगला है, किसमें एचसीपी क्रिस्टल की संरचना पाई जाती है? तो Zn में पाई जाती है, ठीक है। NaCl आपका एचसी क्रिस्टल का होता है। उसके बाद एचसीपी क्रिस्टल में पैकिंग इफिशियंसी कितनी होगी, मतलब पैकिंग प्रभाव, यानी कि उसका फिर से वही पूछ रहा है, तो एचसीपी का कितना होगा 0.74%, सबको पता है 74% होता है। अब यहाँ पे क्वेश्चन को घुमा के पूछ रहा है कि पैकिंग फ्रैक्शन कितना होगा, तो 100 से भाग दे दीजिए, आंसर आ जाएगा, ठीक। उसके बाद है सोडियम Na प्लस का सहसंयोजन संख्या कितनी होती है, तो आंसर होगा 6। यानी कि सहसंयोजन संख्या, देखिए बहुत जगह मैंने देखा है कि बहुत सारे शिक्षक को या टीचर को या स्टूडेंट को भी ये कंफ्यूजन रहता है कि NaCl का जब वो स्ट्रक्चर बनाते हैं तो वो इस तरह से बनाते हैं, ठीक, ये इस तरह से रहता है, फिर यहाँ Cl रहेगा, फिर यहाँ Na प्लस, फिर Cl माइनस, इस तरह से। तो यहाँ पे क्या होता है, ये देखने में लग रहा है, अगर मैं किसी भी एक NaCl की बात करता हूँ, ये देखने में लग रहा है चार से ही जुड़ा हुआ है, एक यहाँ है, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, लेकिन ये थ्री डी स्ट्रक्चर होता है। थ्री डी स्ट्रक्चर में एक Cl माइनस एक तरफ सामने की तरफ होगा और एक इसके पीछे की तरफ होता है। तो टोटल इसके साथ कितने Na, एक Na प्लस के साथ कितना Cl माइनस जुड़ा होगा, तो छह Cl माइनस जुड़ा होता है। इस तरीके से क्या हो गया कि Na प्लस का जो उपसंयोजन संख्या है वो कितना हो जाएगा, छह हो जाता है। अष्टफलकीय रिक्त या त्रिज्या का अनुपात कितना होता है, सी जीरो पॉइंट फोर परसेंट, ठीक है। बाकी के लिए अलग अलग होता है, लिस्टिंग किया हुआ है। अंतःकेंद्रीय एकक कोशिका में आयन का अनुपात कितना होता है, तो जीरो पॉइंट सिक्स एट परसेंट, ठीक है।
आयनों का अनुपात का बात यहाँ हो रहा है, मतलब घनायन और ऋणायन के आयनों का अनुपात, ठीक है। घनाकार, फिर से नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि घनाकार एस यानी कि एससी पूछ रहा है सिंपल क्यूबिक में, सॉरी घनाकार संरचना में पिंड केंद्रित परमाणु यानी कि बीसीसी परमाणु का समन्वय संख्या कितना होगा, तो आठ होता है। आपको पता है कि बीसीसी का कोऑर्डिनेशन नंबर आठ है। फलक केंद्रित में ये आपका यहाँ थोड़ा मिस्टेक हो गया है, तो जो इसका आंसर होगा वो होगा four root two R root two by four, ठीक है। अब कोई भी ऑप्शन हो लेकिन आंसर आपका अगर बी ऑप्शन है तो आपका यही आंसर होगा R root two by four, ठीक है। अगला है आपका, ये एफसीसी क्रिस्टल के लिए है, बीसीसी के लिए और एससी के लिए अलग अलग होता है। आ, इससे पहले वाला वीडियो आप देख लीजिए, वहां पे इसको सारा डिटेल में बता दिया गया है, ठीक है। उसका बाद क्रिस्टलीय जालक में प्रति परमाणु अष्टफलकीय रिक्तियों की संख्या क्या होगी, ठीक है। किसमें पूछ रहा है, क्रिस्टल जालक में प्रति परमाणु अष्टफलकीय, मतलब यहाँ पे कुछ फिक्स नहीं गया, रिक्तियों की संख्या कितनी होगी, दो होगी, ठीक है, ठीक है। तो हम लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन है 25 नंबर, तो उस क्वेश्चन में आप उसको पढ़िए, ठीक है। इसको ये क्वेश्चन कह रहा है कि ए एवं बी दो तत्व है यौगिक से बना हुआ जिसका घनीय संरचना में क्रिस्टल है। ए के परमाणु में कोनों के पर परमाणु उपस्थित है और बी के परमाणु केंद्र पर, तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, इसका फॉर्मूला होता है ए बी थ्री, ठीक है। तो कहीं भी अगर एस सी पी से एस सी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आए अगर इस तरह का और कोनों पर परमाणुओं की संख्या और फलक केंद्रों पर कह रहा है, तो उसका आंसर होता है ए बी थ्री, ठीक है। तो ऑप्शन भी है आपका ए बी थ्री। तो इस प्रकार का अगर कोई भी आपका क्वेश्चन आता है तो ये क्वेश्चन मैं आपको थ्योरी वाले क्लास में बता दूंगा। यहाँ पे क्या होता है कि अगर थ्योरी बताता हूँ तो शॉर्ट क्वेश्चन को यानी ऑब्जेक्टिव करने में बहुत टाइम लग जाता है। तो मैंने कोशिश की थी, तो बहुत सारे बच्चों ने कहा कि सर इसको हम लोग थ्योरी क्लास में पढ़ा दिया कीजिए, बाकी ऑब्जेक्टिव में आप बस ये बताइए कि उसका रीजन क्या है, ठीक है। तो इस तरह से कम समय में ज्यादा ऑब्जेक्टिव करना होता है, तो खैर वहां पे मैं बता दूंगा, घबराने की बात नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, NaCl क्रिस्टल की संरचना क्या होती है, ठीक है। तो NaCl की क्रिस्टल की संरचना क्या होती है, FCC, ठीक है, फलक केंद्रित एकक कोष्टिका, ठीक। बहुत सारे बच्चों को लगता होगा कि सरल घनीय होती है, सरल घनीय नहीं होती है, ठीक है, एफसीसी स्ट्रक्चर होता है। इनमें से कौन सा आयनिक ठोस है, तो सबसे पहले आयनिक ठोस हम कहते हैं कि इसको ये समझ लीजिए आयन से बना हुआ ठोस, यानी कि घनायन और ऋणायन से बना हुआ ठोस, जिसमें प्लस और माइनस लगा हुआ रहता है, उसको हम लोग बोलते हैं। तो आई टू आपका क्या है, एक प्रकार का आणविक ठोस है, ठीक है। कैसा आणविक ठोस है, ये आपका नॉन पोलर आणविक ठोस, मतलब अध्रुवीय आणविक ठोस। हीरा आपका सहसंयोजी ठोस है, यानी कि जालक ठोस की श्रेणी में आता है। ड्राई आइस भी आपका आणविक ठोस है। तो एक ही ऑप्शन बच रहा है एल आई एफ, ठीक है, L I F lithium fluoride. ये आपका क्या है, एक प्लस और एक माइनस, यानी कि लिथियम पे प्लस और फ्लोरीन पे माइनस, ये आपका क्या है, एक प्रकार का आयनिक ठोस है। ग्रेफाइट की संरचना क्या होती है, ग्रेफाइट की संरचना है हेक्सागोनल। याद रखिएगा हीरा जो होता है वो आपका एक साथ इस तरह से जुड़ा रहेगा, ठीक, सारे के सारे परमाणु जुड़े होते हैं। और इसका जो संरचना होता है हीरा का वो है चतुष्फलकीय, यानी कि टेट्राहेड्रल, ये हीरा का स्ट्रक्चर। वहीं अगर ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर कहा आता है, कहा जाता है तो ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर होता है मधुमक्खी के छत्ते के जैसा। ये रहा ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर, ठीक, ये जो स्ट्रक्चर है ये ग्रेफाइट का है। इसमें एक कार्बन के साथ तीन कार्बन अन्य जुड़े होते हैं, एक इलेक्ट्रॉन फ्री होता है, इसलिए ग्रेफाइट जो है वो विद्युत एवं ऊष्मा का सुचालक होता है। तो इस कैटेगरी में ये जो स्ट्रक्चर है ये ऑक्टाहेड्रल नहीं है, ठीक है, इसलिए बी बी नंबर में मत टिक कर दीजिएगा, आंसर होगा आपका हेक्सागोनल, ठीक है, ये हेक्सागोनल शेप का होता है। किसी रवा में बिंदु डिफेक्ट अगर होता है तो किसमें घना है, किसमें घनत्व तो घट जाता है, ठीक है। तो शॉटकी डिफेक्ट है। फ्रैंकल डिफेक्ट में क्या होता है, अंतराकाशीय स्थल में ही जाके फंस जाता है, इसलिए उसका जैसा है वैसा ही घनत्व रहता है। तो आप ऑप्शन क्या होगा आपका, शॉटकी डिफेक्ट। शॉटकी डिफेक्ट में क्या है, आपका जो घनत्व है वो घट जाता है, क्योंकि इसमें घनायन और ऋणायन जो है वो अपने जालक बिंदु से निकलकर क्रिस्टल जालक से ही बाहर चले जाता है, ठीक है। चलिए अब लास्ट दो क्वेश्चन है, आप लोग बनाइए, ये मैंने पहले भी बना दिया है, ठीक है। चलिए कह रहा है कि कौन सा पेयर सही होगा, अभी जस्ट हमने बनाया है एचसीपी और सीसीपी, ठीक है। तो यानी कि चतुष्फलकीय और अष्टफलकीय रिक्तियों में कौन सा पेयर सही होता है, एचसीपी और सीसीपी। तो उसके बाद एफसीसी घनीय कोष्टक में हर फलक केंद्रों पर परमाणु उपस्थित परमाणु में कितना कोष्टक का साझा होता है, ठीक है। तो किसी भी अगर हम एफसीसी में अगर लेते हैं तो किसी भी फलक केंद्र पर लेंगे तो उपस्थित जो परमाणु है वो टोटल कितने कोष्टक यानी कितने यूनिट सेल को साझा करता है, तो चार यूनिट सेल को साझा करेगा। इसलिए एफसीसी का आंसर क्या होता है आपका, इस इस कैटेगरी में जब भी क्वेश्चन आए जिसमें कोष्टक, ध्यान दीजिएगा कि परमाणु नहीं पूछ रहा है, परमाणु कितने कोष्टक यानी कितने यूनिट सेल को साझा करता है, तो चार यूनिट सेल को साझा करता है। मैक्सिमम चार परमाणु का यूनिट सेल इनका होता है, और इसलिए इसका जो पैकिंग इफिशियंसी है वो 74% यानी सबसे अधिक, और रिक्त स्थान की संख्या, रिक्त स्थान का परसेंटेज सबसे कम होता है। तो ये आपका येलो बुक कवर हुआ, इसमें हम लोगों ने इकतीस क्वेश्चन किया है। अब हम लोग नेक्स्ट को ऑब्जेक्टिव क्लास करेंगे, व्हाइट बुक का होगा, उसमें भी लगभग तीस पैंतीस क्वेश्चन है। टोटल हम लोग सिक्सटी सिक्सटी फाइव क्वेश्चन को कवर कर लेंगे, ठीक है। तो जो बच्चे अभी तक नहीं जुड़े हैं उनको बोल दीजिए ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो गई है। उसी प्रकार से बायो का जो क्लास है, जो टाइम शेड्यूल है ट्वेल्थ के लिए, शाम सात से आठ रहता है। Chemistry का दो टाइम है, छः से सात जिसमें हम लोग थ्योरी पढ़ रहे हैं, और एक टाइम है दस से ग्यारह जो specially twelfth atom bomb batch यानी crash कोर्स के लिए चल रहा है। ठीक है, एक तरह का एक crash कोर्स बैच है, इसमें हम लोग Question Bank पढ़ रहे हैं, थ्योरी यानी सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कर रहे हैं इसमें। ठीक है, ये एकदम फुल्ली दस से ग्यारह एग्जाम ओरिएंटेड बैच है, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा जोड़िए, चैनल को थोड़ा शेयर कर दिया कीजिए कि जो बच्चे गांव में हैं उनको बहुत ज़्यादा लाभ मिल सके। फ्री ऑफ कॉस्ट बैचेस चल रही है। Thank you so much, फिर से मिलते हैं। आप satyam sir pooja mam की तरफ से सबको पढ़ने के लिए फिर से मैं बोल रहा हूँ, आप अब आप आगे बढ़िए, क्योंकि फिर थोड़े दिन के बाद दिवाली छठ आने वाला है, तो आपका पढ़ाई फिर से डिस्टर्ब होगा। Thank you so much, good night.